सबी को नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे एथिक्स का पेपर कैसे त्यार करना है और ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ बहुत सारे एस्प्रेंट जो 2025 में अपनी एक्जाम देने वाले हैं या 2026 में प्लान कर रहे हैं उनके ये कमेंट आ रहे हैं कि सर इथिक्स कैसे पढ़ें कैसे उसको एप्रोच करें क्या हमारी स्ट्रेटिजी होनी चीए और साथ मैं ये भी बताऊंगा आपको इथिक्स के पेपर में किसी को एक रुपय देने की नीड नहीं है बिल्कुल फ्री ओप कोस्ट कैसे त्यार करना है ठीक है तो बगए से इथिक्स में मेरे दो बार अच्छे मार्क्स हैं एक बार 1145 मार्क्स हैं और एक बार 126 मार्क्स हैं तो आप इस बात पर विश्वास कर सकते हो कि जब मैं में खुद अच्छे मार्क्स ला सकता हूँ मेंस के पेपर में एथिक्स के पेपर में तो जो strategy है वो आपके भी काम आने वाली है और आपको अक्स्टा पैसा भी नहीं खर्च करना है तो बने रढ़ना वीडियो में एक एक एकर के बात करते हैं तो सबसे पहले एथिक्स के पेपर में आपको क्या करना है? सेलेबस देखना है. और सेलेबस ध्यान रखना है कि जैसे हिंदी इंगलिस दोनों में रखना साथ में क्योंकि हिंदी वाले में कई बार कुछ-कुछ कीवर्ड गाईब हो जाते हैं. मैंने इसा देखा है सेलेबस में, आप भी जब देखोगी आपको पता लग जाएगा. तो हिंदी इंगलिस दोनों साथ में रखना है, सेलेबस को ठीक है, साथ में. और कैसे प्रिपेर करना है? एथिक्स के पेपर में तीन या चार चीज़े इंपोर्टेंट होती है. सामाने आपको जानना है. ऐसा नहीं कि किताबी प्रिवा साब को जाना है. बिल्कुल नहीं. आपकी जो समझे, उसके साथ से जानना है. पहला पॉइंट होगा. दूसरा point होगा, सब के आपको अच्छे example चाहिए current example आपके पास हो सकते है जो किताबों में लिखे example वो हो सकते है तो अपर्स की कोपिस से आप example ला सकते हो example का मतलब जैसे कोई cushion आ रहा है बिना example के cushion को handle नहीं कर पाऊगी ethics के जो cushion आते है उनके demand होती है कि आपके पास अच्छे example होने चाहिए तीसरी बात क्या होने चाहिए, आपके पास अच्छे flow chart होने चाहिए ठीक है, दोनों तरक के sprint को number मिलें, ऐसे sprint भी जिरोंने flow chart नहीं बनाए, उनके भी अच्छे marks है और जैसे मैंने flow chart बनाए है तो मैं कह सकता हूँ कि flow chart ठीक है बनाए, इनोवेशन तोड़ा उसमें जलगता है और paragraph salary की वज़ाए आप छोटे-छोटे keyword में लिखना है उसको ठीक है ये एक demand होती है फूर्थ इसमें एक case study जैसे बात करें तो case study का आपको जो format है वो बहुत अच्छा होना चीए ऐसा गिसा पिटा नहीं होना चीए आजकल आप topers की copy हर कहीं मिल जाती है आराम से उसको देखना ठीक है मैं भी आपको बताऊंगा कि जो मेरी case study जो मैंने soul की बहुत ही best तरीकी से वो आपको घामे लेगी उसके बारे में भी हम बात करेंगे तो सबसे पहले आपका syllabus है इतिक्स में पेपर में आपको क्या देखना है जो भी syllabus है आपके पास होना चाहिए और एक बात और ध्यान रखना अपने short notes बनाना जो भी आप किताब पढ़ रहे हो और कोई notes पढ़ रहे हो कहीं भी जो भी मैं recommend करऊंगा आपको वो पढ़ रहे हो तो उनके मतलब 20-25 page में आपके notes होने चाहिए मैंने एक चीज notice किये जितने आपके notes छोटे होंगे उनको उतनी ही बार आप revise कर सकते हो उतनी बार जो example आपको याद रहेंगे और exam में आसाने से लिख सकते हो ethics के paper में पढ़ने से जएदा question के जो paper है उसको attempt लेना चुनोती होता है मैंने चारू means में यह मैसुस किया है कि ethics के paper में कास मेरे पास बिल्कुल छोटे notes होते तो उनको मैं जएदा वहाँ पर produce कर पाता और हम जएदा पढ़ते हैं जएदा किताबे पढ़ते हैं उनके चक्रब पढ़ते हैं तो नुकसान होता है कि वो चीज़े याद नहीं रख पाते हैं जबकि उसकी need ही नहीं है आप देखना टोपर 10-20 page लेके जब man's की exam हम देने जाते हैं तो वहाँ आप देखना जो serious experiment होंगे 10-20 page में बार-बार revision कर लेंगे अपना ठीक है उनके हाथ में रहते हैं वो तो ऐसे करके आप sword notes भी आप बनाना है ठीक है तो कहने का क्या मतलब है जो अभी मैंने बाते बता ये तीन-चार बाते हैं उसको कैसे apply करना है वो चीज आपको बता देता हूँ और free में कैसे त्यार करना है वो भी बता देता हूँ मैंने ethics का पूरा paper जो है to the point syllabus अपने YouTube channel पर बिल्कुल free में पढ़ा रखा है ठीक है दो साल पहले पढ़ाया था उसमें कोई update नहीं होता है अपडेट आपको खुद कोई example करने होते हैं बाकि उसमें need नहीं है अब आपकी मर्जी है कि आप 10-20,000 रुपे देके ethics किसी teacher से पढ़ो या free में जो है जिसके अच्छे marks आए हैं उनसे पढ़ो आपकी मर्जी है ठीक है free वाले की बच्चे कदर कम करते हैं थोड़ी लेकिन इनको मतलब देखके लास्ट एर भी अच्छे marks आए हैं जितने टोपर्स है हिंदी मीडिय को बोलते हैं कि आमने देखा, हमें फाइद आवा इस बार भी बहुत सारी बच्चे इनको देखके इंटर दे रहे हैं आपको भी फाइद होगा तो आराम से अपनी प्ले लिश्ट जाके तीस पतीस वीडियो सब कुछ वहां पे करा रहे हैं उसके अच्छा आंसर भी करा रहे हैं case studies वहां पे बता रहे हैं तो यह हो गए आपको कहां से करना है फिरी में किसे पढ़ना है तो यह काम दो हो गए आपका अभी किताब कौन से पढ़नी है यहाँ पर मैं दो किताब यह आपको recommend करूँगा एक किताब मैंने लिखी है बहुत ही प्यारी किताब है और कितने पेज होगे इसमें मतलब लगबग 190 पेज है और यह किताब नहीं है यह notes है किताब अलग तरीके से होती है किताब फिर हमें क्या करना होता है notes बनाने होता है साथ में इसमें अच्छे model answer भी बता दिये है ठीक है और यह किताब तो जेनुरी बता रहा हूँ कि बहुत अच्छी है सब एस्परेंट ऐसा बोल रहे है ठीक है तो यह किताब देखना है इसमें जो डिमांड आपके flow chart की सब आपको मिलेगी ठीक है इस किताब को आपको चाहिए तो link description में और essay writing में सोबागे मुझे 157 marks आठ सुके है 157 marks UPC के एक्जाम में बहुत होते है तो essay के लिए यह किताब लिखी है जिसमें 6 साल के जो model answer भी है इसमें latest 2023 तक के model answer भी सामिल लिखे गए है तो यह दोनु किताबे आपको मत्र 300 रुपे मिल जाएगी मतला आपके घर तक पहुँचाएंगे हम 300 रुपे में आप जानते हो किताबे ठीक है इनका जदा कोई मौल नहीं रखा है बच्छे ते की किताब पहुँचनी चाहिए तो ठीक है हम बात करें थे क्या कि syllabus जो है उसके keyword को पकड़ के रखना जो भी syllabus है जैसे यहाँ पर syllabus दिया गया है कैसे त्यार करना है और इसमें साथ में एक और करना जो second RC की report है ethics की report है fourth report नेतिकता और सासने से करके एक report है उसकी संबरी ही काफी है आपके बाद time हो तो देख लेना क्योंकि उनमें से बहुत सार एच्छे example आप निकाल सकते हो तो साथ में देख सकते हो second RC compulsory नहीं है time हो तो देखना नहीं तो कोई बात नहीं नहीं तो अपना काम बन जाएग इससे ठीक है तो जैसे सबसे पहले syllabus में क्या लिखावा है कि निती सास्तर और मानवे से समन लिखावा है ठीक है syllabus में और इसमें जैसे मानवे क्रिया कलापों में निती सास्तर का सहार तत्वक क्या है यह हमारा पहला topic हो गया ऐसे topic को आपको divide करना है कि मानवे क्रिया कलापों में जो नितिसास्तर क्या होता है, इसके लावा, इसके क्या निड़दार को परिणाम होते हैं, इसके क्या आयाम होते हैं, और सारजनिक निजी जियों में किस प्रकार नितिसास्तर हेल्प करता है, क्या चीजी काम आती है, मानवे मुल्ले क्या होते हैं, महान जो विचारक हैं, उ और जैसे ये कुसन है, ये कुसन आ सकता है कि मुल्ले विक्सित करने में परिवार समाज और सेक्षनिस सहंस्ताओं की भूमिका, तो यहां आपके पास अच्छे एक्जामपल होने चाहिए, जो ग्रेट थिंक करें, या जो महान, आपनी जो पर्सनेटीज है, उनके समय में इसको त्यार कर सकते हैं, और मार्क्स भी आपको जदा हैंगे, और जो यो जी एस की कहले, उसकी तल्हा में इथिक्त की पर में कम समय दे के अच्छे आएँगे, ये ही पर नीमंद की पर में ऐसा हूता है, ठीक है, ऐसे जैसे अपे प्रेक्टिकल आएडिया हो सकते और जैसे सेलेबस में जितने भी कीवर्ड लिखे हुए है फिर अपना जो भाव उसके साफ से एक्जाम में लिखना है और अच्छे प्रलोचार्ट आपको बनाने है एक्जाम्पल के साथ में बनाने है ठीक है तो इस तरीके से आप इसको पढ़ सकते हो जैसे इसमें एक सब्सक्राइब के नेतिक विचारक दास्टिक के विचारक है सो दो सो पान सो पढ़ते हैं इतनी नीट नहीं है मतलब मोटा मोटी ध्यान रखना जो जितनी इंपोटेंट है दस बीस महत्मागादी ठीक हम पढ़ते हैं अम इटकर ठीक है डोक्टर कलाम ऐसे बहुत सारे या आपको बहुत ज़्यदा यह पता हो कि किसका कोटेशन है उसकी नीट नहीं है आपको यह देखना है कि आप क्या समझ पा रहे है और उसको कैसे आप प्रेक्टिकल वे में आनसर लिख पाऊगे यह इसकी डिमांड होती है अच्छा एक और द्यानक ना इथिक्स के पेपर मे दिखा हुआ है जितने साथ जो साथ टोपीकल लगबग यह आपको सेलेबस जब आपका एक बिन त्यार हो जाएगा उसके बाद में केस स्टडी आपके लिए सोलकर आसान हो जाएगा क्योंकि केस स्टडी में यही तो प्रेक्टिकल आपको डालना है यही जो उपर वाली ए नितिखा सथर क्या होता है इसमें रिक नशीम कर सकते हैं इन दोनों में क्या आंतर है इससे प्रिपेर करना है ठीक है उनके अच्शह चार्ट क्या बना सकते हो फलरो चार्ट और डाइstopagen भी अपटने नोट्स में बराकि रखना दूसरा इसका टोपिक ता कि नितिखा सास् बहुत सारे इसके आयाम होते हैं, अलगले टाइप के आयाम होते हैं, ठीक है, इसको फ्लोचार्ट या डाइग्राम से समझ सकते हो, और वहाँ पे मतलब इतना समय आपके पास नहीं होगा, इतिक्स का पेपर, जी इसके सब पेपर में सबसे बड़ा आता है, लिखने में नोट्स प्रिप्यर होना चाहिए, इसके लावा जैसे एथिक्स के पेपर में क्या होता है, जो अच्छे कोटेशन है, वो भी आपके पास होने चाहिए, आप जहां पे अच्छे कोटेशन पढ़ते हो, उनको अपने डायरी में नोट्स कर सकते हो, वो आपके ऐसे में भी का और ज्यादतर ये किताब फ्लोचार्ट डाइग्राम के बाद हम सही लिखे गई है ठीक है तो आपको हेल्प कर देगी अलग से आपको बहुत जी तर डाइग्राम नहीं बनाने होंगे इसी से आपका काम चल जाएगा आप जैसे से आगे जाओगी इस किताब में जैसे जो रिसेंट एग्जम्पल होते हैं चाहिए वो इन्वारिमेंट के दस्टी कौन से हो या किसी भी दस्टी कौन से हो सकते हैं ठीक है और अच्छे मोडल आंसर भी मैंने एड़ कर दिया है जैसे टोपिक एंड होगा उसके अंदर मोडल आंसर आपको मिलेगा ठीक है और हेंड़ेटन मोडल आंसर मिलेगा ताकि आपको वो सब सीमा जो होती है कि डेड़ सोड का कुशन कैसे लिखते हैं दो पेज में कैसे कुशन मेंटरिन करते हैं ठीक है वो भी आपको help करेगा, ठीक है जैसे topic end होगा, हर एक topic जो end होता है उसके बाद में, अच्छे चीक है, जो model answer बता रहा था आपको में, वो आपको मिल जाएंगे, जैसे यह कुछ end हो आपना, तो इसके अंदर जो model answer लिखाव है, दोनों form में, print form में भी है और handwritten भी मिल सकते हो यहां से, या कोई भी किताब पढ़ते हो तो इसी दर्ष्टी कोण से पढ़ना है, मैं बार-बार इसी बात को ख्यारा हूं कि जरूर नहीं कि आप मेरे वाली किताब पढ़ना, कि सबसे पहले आपको ethics का syllabus जाना है, सब्दा उन्यों को दियान में रखना है, अच्छ तो real exam बहुत आसान आपके लिए हो जाएगा, तो यह चीज़े हैं कि मोटा मोटी कौन चीज़े आपको दियान रखना है, और case study का भी अच्छा format आप सीख लेते हो, तो इससे आपको बहुत लाब होने वाला है, जैसे last के अंदर आप जाओगे, तो case study का मैंने format बताया, ब कैसे उसको एक, आप सराणी के माधम से present कर सकते हो, जो आपने कोई भी विकल्प चुनने है, उसको कैसे आप ऐसे लिख सकते हो, तो एक अच्छे format के सापसे लिखा गया है, तो यह जो, मतला आपका कुशन था कि कैसे ethics पढ़े, तो ethics पढ़ने का आपने तरीका शीख लिया नोट्स बहुत ज़दा नहीं पढ़ने, कोचिंग के पीछे नहीं भागना है, अपने नोट्स बना लो या तो, गूगल से ही बना सकते हो, यह किसी किताब से अपने नोट्स बना सकते हो, 20-25 पेज में बन जाए तो बहुत अच्छा है, अच्छे example, अच्छे quotation, अच्छे diagram आप त्यार रखना, तो आपका जो कुशन था, वो जिदा message थे आपके, कि ethics कैसे अभी से त्यार करें, तो आप आराम से त्यार कर सकते हो, कम समय में त्यार कर सकते हो, ethics और ऐसे दोनों त्यार कर सकते हो, कम समय में, ऐसे थोड़ा सा, ऐसे कि थोड़ा पढ़ लेना एक बार जीज के टोपी पढ़ लेना कुछ आपका चीज पढ़ना सुरू करतेगी इससे आपका बाद में अच्छे से प्रिपेर हो जाएगा तो देखना ये दोनुक किताबे जो है इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं को वीडियो में